दिली सहित पूरे देश में कोरोना के मामलों में इजाफा इसलिए देखा जा रहा है क्योंकि फिर से कोवर्ट जांच की संख्या बढ़ा दी गई है इसलिए इस बात को लेकर पैनिक ना हो कि कोरोना तेजी से फैल रहा है जब तक संक्रमित लोगों में बीमारी गम भी नहीं देखी जाती है तब तक चिंता की कोई बात नहीं अभी जो संक्रमन फैल रहा है उसमें ओमिक्रॉन का नया सब वेरियंट जी एन पॉइंट वन देखा जा रहा है सबदरगंज अस्पिताल के डॉक्टर जूगल किशोर ने का कि ये ओमिक्रॉन का ही नया सब वेरियंट है ये पहले से पहले हुए वेरियंट से ही मिलता जुलता है अभी तक ये बहुत ही माइल्ड देखा जा रहा है इससे खासे और जुखाम हो रहा है जाच करेंगे तो हो सकता है पॉजिटिव मिले लेकिन ये खतरनाक नहीं है मौत का खतरा कम है अभी जितने टेस्ट करेंगे पॉजिटिव आएंगे घबराने वाली बात नहीं है सर्दे के दिनों में वैसे भी बाकी वाइरिस आक्टिव हो जाते हैं इसलिए अलर्ट रहना चाहिए बचाव के तरीके अपनाने चाहिए जब नया संक्रुमन फैलता है तो हर किसी को संक्रुमन होने का खतरा रहता है ऐसे में जो लोग कैंसर, हाट, लिवरी फेल, किड्नी फेल जैसी गंभीर बीमारी की वज़े से अस्पताल में अड्मिट है उन्हें खतरा ज्यादा रहता है हो सकता है उनकी मौत अपनी बीमारी की वज़े से हो लेकिन जांच में अगर मरी इस कोविट पॉजिटिफ पाई जाते है तो उन मौतों को कोविट से होने वारी मौत में शामिल कर दिया जाता है अभी जो मौत के मामले आ रहे हैं उसी वज़हा से है आटी पेसिया टेस्स से कोविट का पता चलता है JN.1 वेरियंट इस टेस्स से पता नहीं चलता है इसके लिए जिनॉम सिक्वेंसिंग की जरूरत होती है जो गिंतिक के सेंपल की चांच की जाती है जिनॉम चांच में वेरियंट का पता चल जाता है फिलाल JN.1 वेरियंट के बड़ते केस्स पर आपका क्या कहना है हमें कमेंच करके जरूर बताएं ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें